चलिए फ्रेंड्स, आज बनाते हैं matar paneer, वो भी बिल्कुल सिंपल तरीके से। ना काजू, ना क्रीम, ना लहसुन, ना प्याज, हम इसमें से किसी भी चीज़ का यूज़ नहीं करेंगे। फिर भी जो ये matar paneer है ना हमारा बहुत ही ज़्यादा टेस्टी बन करके तैयार होगा। मतलब शादियों में जो हम matar paneer खाते हैं ना, उससे कई गुना ज़्यादा टेस्टी बन करके तैयार होगा ये वाला matar paneer. बस कुछ टिप्स और ट्रिक्स का यूज़ करेंगे जिससे ये बहुत ही ज़्यादा टेस्टी बनेगा। तो इसके लिए मैंने यहाँ पर 400 ग्राम के करीब मटर ली है और इसे गर्म पानी में डाल करके रख दिया है। थोड़ा सा नमक ऐड किया है और थोड़ी सी चीनी, आधी छोटी चम्मच नमक है और आधी छोटी चम्मच ही चीनी ऐड की है। अच्छे तरीके से चला करके ढक करके थोड़ी देर के लिए इसको हम रख देंगे साइड में। अब यहाँ पर मैंने ये पनीर ले लिया है। तो पनीर की मात्रा 250 ग्राम के करीब है। पनीर की मात्रा आप कम ज़्यादा कर सकते हैं, जैसे भी आपको अच्छा लगे। और यहाँ पर मैंने इसके छोटे-छोटे पीस कट किए हैं, आप बड़े चाहें तो इसके बड़े-बड़े पीस भी कट कर सकते हैं। आप इन टिप्स का यूज़ करेंगे जो मैं बता रही हूँ, इससे matar paneer बहुत ही ज़्यादा टेस्टी बन करके तैयार होगा। तो यहाँ पर देखिए ये पनीर मैंने काट लिया है। अब इन्हें हमें यहाँ पर थोड़ी देर के लिए फ्राई करना है, मतलब बहुत ही हल्का सा फ्राई करना है, जो जिससे ना इस पर गोल्डन कलर आ जाए, बस इतना ही हमें इसे फ्राई करना है। तो ये मैंने कढ़ाई ले ली है। अब इसमें मैंने यहाँ पर एक चम्मच घी ऐड किया है। आप जो भी पसंद करते हो वो तेल या घी यूज़ कर सकते हैं, लेकिन जो पनीर है ना वो घी में बहुत ज़्यादा अच्छा लगता है बन करके। तो मैंने यहाँ पर एक चम्मच के करीब घी ऐड किया है और उसमें पनीर डाल करके थोड़ी देर के लिए इसे हम चला लेंगे। मीडियम टू लो फ्लेम का यूज़ करेंगे। पनीर पर हल्का गोल्डन कलर आ चुका है तो मैंने इसे एक अलग बर्तन में निकाल लिया है और थोड़ा सा गर्म पानी ऐड करा है। पानी ज़्यादा तेज़ गर्म नहीं होना चाहिए, हल्का गुनगुना सा पानी होना चाहिए बस। और इसमें आधी छोटी चम्मच के करीब नमक डाल दिया है। इसको अच्छे तरीके से मिलाएंगे और चला करके अच्छे तरीके से ढक करके थोड़ी देर के लिए रख देना है, जिससे क्या होगा पनीर जो है नमक का फ्लेवर अपने अंदर एब्जॉर्ब कर लेगा और जब पनीर का बाइट हमारे मुंह में आएगा तो वो फीका फीका नहीं लगेगा। अब यहाँ पर मैंने एक टमाटर ले लिया है। टमाटर काफ़ी बड़े साइज़ का था तो बस एक ही टमाटर की प्यूरी काफ़ी रहेगी। तो टमाटर को रफली काट लिया है और यहाँ पर मैंने दो हरी मिर्च ऐड करी है और एक इंच अदरक का टुकड़ा लिया है। अगर आप ज़्यादा चटपटा तीखा खाना पसंद करते हो तो आप हरी मिर्च की मात्रा को ज़्यादा भी कर सकते हैं। और यहाँ पर मैंने अदरक को भी कट कर लिया है। तो बस ये बेसिक सी जो है सब्जियाँ, इन्हीं इन्हीं का ही हम यूज़ करेंगे, अदरक, हरी मिर्च और टमाटर। अब जिस कढ़ाई में मैंने पनीर को फ्राई किया था उसी कढ़ाई में थोड़ा सा ऑयल बच रखा था, तो उसी में ही मैं सारी सब्जियों को डाल करके थोड़ी देर के लिए सौते कर लेना है।
अब यहाँ पर मैंने आधी छोटी चम्मच के करीब नमक ऐड किया है। नमक की मात्रा आपको हमेशा थोड़ी थोड़ी कर करके ऐड करनी है, क्योंकि हो सकता है नमक बहुत ज़्यादा हो जाए, क्योंकि हमने मसाले में भी नमक डालना है और पनीर में भी हमने नमक ऐड किया है और जो हमने मटर रखे हैं गर्म पानी में डालकर उसमें भी हमने नमक ऐड किया है। तो यहाँ पर देखिए थोड़ी देर के लिए इसे मीडियम टू लो फ्लेम पर ढक करके रख दिया था और देखिए टमाटर बिल्कुल बढ़िया तरीके से गल चुके हैं। अब इन्हें हमें ठंडा करने के लिए रख देना है। तो यहाँ पर देखिए मैंने गैस को ऑफ़ कर दिया है, मतलब इंडक्शन को ऑफ़ कर दिया है और इसको टमाटर को ठंडा करने के लिए रख दिया है। अब एक अलग बर्तन में मैंने थोड़ा सा पानी लिया है, जिसमें मैंने आज एक बड़ी चम्मच धनिया पाउडर, आधी छोटी चम्मच से भी कम हल्दी और आधी छोटी चम्मच मिर्च पाउडर लिया है और आधी छोटी चम्मच के करीब काला नमक लिया है। एक बड़ा चम्मच भर के मैंने यहाँ पर कश्मीरी मिर्च ऐड करी है और आधी छोटी चम्मच से भी कम काली मिर्च का पाउडर ऐड किया है। सारे मसालों को पानी में अच्छे तरीके से मिला लेंगे और थोड़ी देर के लिए रख देना है। टमाटर ठंडे हो चुके हैं तो पहले टमाटर की प्यूरी बना करके तैयार करेंगे। तो मैंने मिक्सी का जार ले लिया है, उसमें सारे टमाटर को डाल करके इसको पीस लिया है। तो यहाँ पर मैंने कढ़ाई ले ली है और इसमें थोड़े से खड़े मसाले ऐड करें हैं, क्योंकि इसमें हम प्याज और ना ही कोई काजू, ना ही कोई क्रीम का यूज़ कर रहे हैं, ना ही लहसुन का। तो यहाँ पर थोड़े से हमने खड़े मसालों का यूज़ किया है। दो बड़े तेज़ पत्ते लिए हैं और दो बड़ी वाली इलायची ली है, चार लौंग है और चार काली मिर्च। इनको अच्छे तरीके से घी में डाल करके भून लेंगे और इसके बाद जो हमने मसाला तैयार किया था पानी में मिला करके उसको डाल देना है। अब इसे हमें मीडियम फ्लेम पे अच्छे तरीके से भून लेना है। जब मसाले में से पानी रिलीज़, सॉरी, ऑयल रिलीज़ होने लगे तब हमें यहाँ पर टमाटर की प्यूरी ऐड करनी है। तो देखिए यहाँ पर टमाटर की प्यूरी मैंने ऐड कर दिया है। अब इसको भी ना बहुत ही अच्छे तरीके से भून लेना है। तो आप देख सकते हैं कि टमाटर की जो प्यूरी हमने डाली है उसमें ऑयल रिलीज़ होने लगा है, मतलब मसाला काफ़ी अच्छे तरीके से भुन गया है। अब इस स्टेज पर जो हमने मटर रखे थे पानी में सोख करके उन्हें डाल देना है। अब इनको भी अच्छे तरीके से चला लेना है, सारे मसाले आपस में मिल जाने चाहिए। अब चलाने के बाद थोड़ा सा इसमें आप पानी ऐड करें, मतलब जैसी आप ग्रेवी पसंद करते हैं खाना उस तरीके से ऐड करें पानी। अगर आप चावल के साथ खाना चाहते हैं तो पानी की मात्रा को थोड़ा ज़्यादा कर लें। अगर आप इसको रोटी और पराठों के साथ खाना चाहते हैं तो पानी की मात्रा को कम ही रखें। और यहाँ पर देखिए मैंने अच्छे तरीके से चला दिया है। अब इसे ढक करके रख देंगे जब तक कि मटर हमारे गल ना जाएं। अगर इस तरीके से मटर गलने में आपको दिक्कत होती है तो आप पहले ही मटर को बॉईल कर लें, मतलब कुकर में एक सीटी लगा करके मटर को बॉईल कर लें और फिर इस स्टेज पर मटर को ऐड करें। इससे क्या होगा, जो हमारी सब्जी है बहुत ही जल्दी बन करके तैयार हो जाएगी। तो यहाँ पर जो मटर काफ़ी अच्छे तरीके से गल चुके थे। तो यहाँ पर देखिए मैंने एक चम्मच चीनी ऐड करी है।
इससे क्या होगा, बहुत ही ज़्यादा बढ़िया फ्लेवर आता है। शादी में जो हम matar paneer खाते हैं उसमें इसी तरीके से मीठा ऐड किया जाता है, इसीलिए वो खाने में बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगता है। तो अब इस स्टेज पर पनीर को ऐड कर देना है और अच्छे तरीके से चला लेना है। दो मिनट चलाने के बाद इसे ढक करके पका लेना है पाँच मिनट के लिए मीडियम फ्लेम पर। तो यहाँ पर देखिए सब्ज़ी बन करके तैयार हो चुकी है। इस तरीके से पनीर जो है सारे फ्लेवर को अपने अंदर एब्जॉर्ब कर लेता है। तो अब बारी आती है इसे सर्व करने की। तो मैं आपको यहाँ पर सर्व करके दिखा रही हूँ कि देखिए सब्ज़ी कितनी ज़्यादा बढ़िया बन करके तैयार हुई है। वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक बटन को ज़रूर प्रेस करें।